x-5 by 2 का जो result आएगा वो उसको 8 से multiply किया करने के बाद में ठीक है जब इसको 8 से multiply करेंगे यानि 8 into x-5 by 2 ठीक है और जो result मिलेगा वो क्या है 3 times the same number ठीक है यानि 3 times of x means 3 into x ठीक है तो ये हमारा जो condition हमें given है वो आगई अब इसको हम solve करेंगे x की value find out करने के लिए तो ये हो जाएगा पहले x को अंदर multiply करेंगे sorry 8 को अंदर multiply करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 8 into x minus का 5 8 into 5 by 2 तो ये हो जाएगा 4 और ये बचा 8x minus में 20 ठीक है तो ये आ गया 8x minus 20 equals to में ये हो गया 3x ठीक है next हमने solve करने के लिए क्या करना होगा variable term को एक side लेके आना होगा और जो number है उसको एक side पे ले जाएंगे तो हम 3 x को इधर लाएंगे और minus का 20 है उसको right hand side पे लेके जाएंगे तो transposing minus 20 to RHS and transposing 3 x to LHS आप इसको एक step में भी कर सकते हो ठीक है ये इधर आएगा तो उजाएगा minus का 3 x और ये उदर जाएगा तो ये उजाएगा plus का 20 ठीक है इसको आगे solve करेंगे 8 x minus 3 x कितना होगा 5 x plus का और इधर बचा 20 अब x की value के लिए हमने क्या करा इसको 5 से divide कर दिया दोनों side पे तो 5 x divided by 5 is equal to 20 divided by 5 यहाँ पे ये 5 5 कट गया यहाँ पे बचा x और ये हो गया 5 4s हो 20 होता है तो ये आगया 4 तो जो required number है जो हमने suppose किया था x की value के आई 4 तो जो number अमीना ने think किया था वो कितना था 4 अब एक और question है ऐसा ही इसमें क्या है Amun's age is the 3 times his son's age अमन जो है उसकी age उसके son से 3 times जादा है ठीक है अगर उसकी son की age x मान ले ठीक है तो अमन की age क्या हो जाएगी 3x ठीक है 10 year ago he was 5 times his son's age 10 year ago का मतलब क्या है कि 10 साल पहले वो अपने उसके बेटे की age का 5 times था ठीक है तो find their present age तो हमें इन दोनों की present age बतानी है ठीक है तो let's suppose हमने जो son है Amun का the present age of son मान लिया x years ठीक है क्योंकि current situation ये दी गई है कि Amun की जो age है वो उसके son की age के 3 times है तो अगर son की age 3x है sorry x है तो Amun की age क्या हो जाएगी 3x ठीक है दूसरी condition क्या थी 10 year ago son की age 10 साल पहले क्या होगी जो आज की age है उसमें से 10 साल कम कर देंगे minus कर देंगे तो 10 साल पहले की age आजएगी और Amun की age भी आज जो है उसमें से 10 साल अगर minus कम कर देंगे तो उसकी 10 साल पहले की age आजएगी तो ये 10 year ago इन दोनों की age आ गई अब according to condition क्या दिया गया है कि 10 year ago he was 5 times his son's age ठीक है वो उसकी बेटे की age का 5 times था ठीक है तो son's की age son age 10 year ago उसको 5 से multiply करेंगे is equal to Amun's age भी 10 year ago ठीक है तो 5 year ago जो उसकी इस बेटे की age थी क्या x minus 10 इसको 5 से multiply किया is equal to हो गया 3x minus 10 अब इसको हम solve करेंगे 5 को अंदर multiply करेंगे यह 5x minus में 50 हो गया इधर 3x minus 10 है ठीक है 3x को हम इधर ले जाएंगे और 50 को हम इधर लेकियाएंगे ठीक है तो यह हो जाएगा 5x minus 3x और यह हो जाएगा minus का 10 और यह plus का 50 इधर अजाएगा इधर बचा हमारे पास 2x और इधर आगया 40 अब इसको